सबसे पहले हम 46 चेन बनाएंगे हम 46 चेन बना लेंगे उसके बाद एक चेन को छोड़के और उसके बाद एक बल लेंगे और एक चेन को छोड़कर अगले में एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे फिर प्रतिक चेन में हम 45 चेन से हमने 45 डबल क्रोशिया बना लिया यह 45 डबल क्रोशिया बन गया अब दो चेन बनाएंगे और इसके उपर पिर से डबल कुरोशिया बनाना सुरू करेंगे इस तरह हम नौ लाइन बनाएंगे मैं नौ लाइन बनाके आपको दिखाती हूँ देखिए फ्रेंट्स ये नाइन रो कंप्लीट हो गया है और अब दस्वा हम लाइन बनाएंगे देखिए फ्रेंट्स ये दस्वा लाइन है और प्रतेक डबल कुरोशिया पे डबल कुरोशिया बनाते हुए 37 डबल कुरोशिया बना लिया है और अब लास्ट के ये 8 चेंग बच गया है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ये 8 चेंग बच गया है तो अब हम यहां इधर नहीं बनाएंगे और हम 9 चेंग बना लेंगे 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 नहीं 9 चेंग बना लिया और इस पर हम एक चोएन छोड़ के और प्रतेक पर हम डबल क्रोशिया बना लेंगे एक दो हमने आठ डबल क्रोशिया बना लिया है और अब हम इधर बनाना शुरू करेंगे देखिए फ्रेंट्स आठ इस यह और बीस यहां पर हमने बना लिया है और इधर के सत्रा डबल क्रोशिया इधर के सत्रा डबल क्रोशिया छोड़ दिया है अब दो चेन बनाएंगे और यहां से ही पलट जाएंगे और अब प्रतेक पर डबल कुरूशिया बनाएंगे देखिए फ्रेंट्स प्रतेक पर डबल कुरूशिया बनाते हुए हम दूसरी साइट पर आ गया है जिधर हमने ये छोड़ा था इधर हमारा अंगुठा बनेगा और अब ये उंगलिया बन रही हैं तो अब हम फिर दो चेन लेंगे और एक ये चेन में छोड़कर दूसरे वाले चेन में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे यानि यहाँ पर हमने एक चेन घटा दिया और अब प्रतेक में यहाँ तक हमें प्रतेक में डबल क्रोशिया बनाना है देखिए फ्रेंट्स प्रतेक में डबल क्रोशिया बनाते हुए हम किनारे तक पहुँच चुके हैं अब फिर दो चेन बनाएंगे और वापस यहाँ से मुड़ेंगे और यहाँ पर हमने एक चेन चुड़ा था, हम एक चन और चुड़ेंगे, इस तरब हम बनाएंगे, प्रतेक में हम डबल कुरुशिया बनाते जाएंगे देखिए फ्रतेक में डबल कुरुशिया बनाते हुए हम किनारे पे आ गए हैं और अब हम लास्ट वाले पे नहीं बनाएंगे दो चेन बनाएंगे और फिर एक चेन को छोड़ देंगे और अगले वाले चेन में हम डबल कुरुशिया बनाएंगे और लास्ट तक आएंगे देखिए फ्रेंट्स प्रतेक पर डबल कुरुशिया बनाते हुए हम किनारे पे आ गए हैं और यह हमारा पांच वा लाइन है देखिए एक दो तीन चार और पांच घटाने के बास से यह हमारा पांच वा लाइन है अब अब यहां पे हमने साथ डबल कुरुशिया घटाया था तो अब हम यहां पे 18 चेन बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंद्रा, सूला, सत्रा, अठारा और फिर बल लेंगे एक चेन को छोड़कर 17 हम डबल कुर कुरूशिया इसमें बना लेंगे दीखिए फ्रेंट्स इधर हमने 17 डबल कुरूशिया बना लिया है और अब हम इन डबल कुरूशिया इस पर अब हम बनाएंगे प्रतेग में हम डबल कुरूशिया बनाएंगे लास्ट के पहले तक देखिए फ्रेंट्स प्रतेग में डबल कुरूशिया बनाते हुए हम किनारे तक आ गया है और अब हम इसमें भी लास्ट वाले में नहीं बनाएंगे और यहीं से लौट जाएंगे ये देखिए और लौटते समय भी एक चेन में हम नहीं बना के एक चेन को स्किप कर दे रहा है इस तरह ये हमारा पंजे का शिप आ जा रहा है और अब हम प्रतेक में यहां तक हम सब में डबल कुशिया बना लेंगे देखिए फ्रेंड्स प्रतेक में डबल कुशिया बनाते हुए हम किनारे पे आ गये हैं फिर हम दो चेन बनाएंगे और यहीं से पलट जाएंगे और अब प्रतेक में डबल कुशिया बनाते जाएंगे देखिए फ्रेंट प्रतेक में डबल कुशिया बनाते हुए हम किनारे पे पहुँच चुके हैं और दो चेन ले लिया है और अब तक जैसे हमने यहाँ डिक्रीज किया है वैसे ही अब हम इसे आगे के लाइनों में हम इंक्रीज करेंगे तो ऐसे पल्टेंगे और पहले बाले में दो डबल कुशिया बढ़ाएंगे और उसके बाद प्रतेक में एक एक डबल कुशिया जैसे हमने यहाँ डिक्रीज किया था वैसे ही अब हमें इंक्रीज करना है हुआ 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 है हुआ है झाल है लाइन में देखिए एक दो तीन चार पांच पांच लाइनों में हमने फंदे घटा हैं यानि ये टोटल हो गए एक दो तीन चार पांच छे साथ लाइन आठफे लाइन में हमने न फंदे घटा हैं न बढ़ा हैं और उसके बाद हम यहाँ पे फंदा बढ़ाना शुरू कर र सती जिए से अज़िए से सबक् whether को रिए चाहिए टाले दो लाईन बना लिया है और पांच लायन हमें और बनाना है तो यांनदaran पांच लाइन में पुरा फुरिए ऋटी सिक्स दबल कोश्या में खराद करनी है तो मैं आपको कंप्लीट करके दिखाते हं 46 double crochet complete करने के लिए हमने यहां पर किनारे पर दो चेन लेंगे और इसको पलतेंगे और लास्ट वाले में हम दो double crochet बना लेंगे एक बनाया और इसी में एक और बना लिया यहां पर ऐसे बढ़ना शुरू हो जाएगा इसी तरह हम किनारे किनारे बढ़ाते हुए 46 double crochet बनाएंगे दो हो चुका है लाइन और यह तीसरा लाइन है इस तरह हमको साथ लाइन बनाना है देखिए फ्रेंड्स यह हमारे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ लाइन यह घटे रहें फिर एक लाइन में हमने कुई फंदे ने घटा हैं फिर एक लाइन में हमने बनाईन यह आदा अदा वीनें इसी प्रहित लाइन ने फ्रूद के पांद एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ लाइन में लगातार फनले बढ़े हैं और ये इसके बराबर हो गया है देखिए इस तरह हमारा ये जूती त्यार हो गया है देखिए ये ऐसे बना है और अब इसकी सिलाई करने है देखिए प्रेंट्स इसकी ऐसी सिलाई होगी इन दोनों को ऐसे रखेंगे और यहां सिलना है और इसको ऐसे हाफ पे फूलड करना है और ऐसे सिलना है यहां से सिलेंगे और यह ऐसे आएंगे और इसको सिलेंगे और उसके बाद हम इस पोशन को सिलेंगे और फिर इसको सिलेंगे और दूसरे पैर का इसके अपोजिट यानि ऐसे सिलेंगे और ऐसे सिलेंगे एक बार अंगुठा इस तरफ रहेगा और दूसरी बार अंगुठा इस तरफ रहेगा तो चलिए हम सिलाई करते हैं इस वाले पोजिशन को ऐसे फोल्ड करेंगे और यहां से सिलाई करना शुरू करेंगे यहां तक सिलते हुए फिर यहां तक कटे हुए हिसे तक हम सिलेंगे अंगुठा सिलने के बाद अब हम इसको ऐसे फोल्ड करेंगे और फिर यहां से सिलाई शुरू करेंगे और सिलते हुए यहां तक आएंगे इस तरह सिलते हुए यहां तक आएंगे और अब हम इस पोशन को सिलेंगे यह पैर का तला है इस पैर पोशन को सिलेंगे देखे फ्रेंट्स यह पीछे वाला हिसा सिला जा चुका है और अब हमें इसको सिलना है अब हमें इसको सिलेंगे पहरमें आ रहाएंगे आए अब है वहीं आ हुआ मैं च्रुए फ्रेंट्स यह चारों तरब से सिला जा चुका है और हमारा यह जूता त्यार हो गया है अब इसको हमें सीधा कर लेना है अधिया हमारा, युता टारा झाल